silkyara tunnel rescue operation का सोलहवां दिन लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, लेकिन अब भगवान का भी साथ लिया जा रहा है लगातार। आप देख सकते हैं इस समय जहां silkyara tunnel है उसके ठीक पास में आपने मंदिर देखिए, मंदिर देखा जिसको बहुत पहले ही यहाँ पर स्थापित किया गया। उसके बाद आपने एक आकृति देखी, वहाँ पे जो मंदिर के पीछे आप आकृति देख रहे हैं भोलेनाथ की आकृति। और इसके बाद में अगर आप देखेंगे तो ऊपर जो है बाकायदा यहाँ पर तस्वीरें जो दिखाई दे रही हैं, यहाँ के गांव के लोग जो है बाकायदा हवन कर रहे हैं। हवन करते हुए ताकि जो 41 मजदूर हैं उनको सुरक्षित निकाला जा सके, ये हवन किया जा रहा है यहाँ पर। और इस समय आप न्यूज़ नेशन पर ये तस्वीरें देख रहे हैं, जो गांव के लोग हैं वो हवन करके सुरक्षा की बात कर रहे हैं, सुरक्षा की पूजा कर रहे हैं ताकि तमाम जो 41 मजदूर हैं वो अंदर जो फंसे हुए हैं बीते 16 दिन से, वो पूरी तरीके से सुरक्षित रहें, उनकी सुरक्षा की कामना की जा रही है। तो तस्वीरें अब आप यहाँ पर तमाम ऐसी तस्वीरें जो हैं दिखने लगी हैं, जो कि आ, आ, तमाम ऐसे लोग जो गांव के लोग हैं वो यहाँ पर जुटने लगे हैं और उनका मानना है कि हवन पूजा से ही जो आ, अंदर के मजदूर हैं उनको सुरक्षित निकाला जा सकता है ताकि आने वाले समय में, आने वाले ऑपरेशन में किसी भी तरह की कोई बाधा ना हो। अभी ऑपरेशन जो चलाया जा रहा है वो दो तरीके से चल रहा है। जो सबसे सटीक और कम समय का ऑपरेशन है उसमें वर्टिकल ड्रिलिंग जो की जा रही है उसको 30 मीटर तक वर्टिकल ड्रिल किया जा चुका है। दूसरा जो है मैनुअल ड्रिलिंग की बात की जा रही है, जो टनल के अंदर से हॉरिजॉन्टल मैनुअल ड्रिलिंग की बात हो रही है, उसमें जो हेड है मशीन का, अमेरिकन ऑगर मशीन का जो हेड है वो पूरी तरीके से फंस गया, जिसको निकालने का काम किया जा रहा है। उसके बाद जो है एक एक करके जो टनल में खुदाई के एक्सपर्ट होते हैं उनको भेजा जाएगा, जो इस तरह का काम करते रहे इससे पहले, उनको भेज करके मैनुअल ड्रिल को जो है शुरू किया जाएगा। हालांकि वो मैनुअल ड्रिल में ही ये पार्ट आता है कि अंदर किसी भी तरह का बाधा को हटाना और फिर ड्रिल करना। तो अभी आप देखिए ये तस्वीर आपको दिखाते हैं, इस तस्वीर को आप देखिए, बाकायदा यहाँ पर हवन पूजा हो रहा है। तो तमाम गांव के लोग यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं और हवन पूजा कर रहे हैं। तो भगवान भरोसे एक तरह से उनका साथ लेते हुए भगवान का बाकायदा यहाँ पर जो है पूजा अर्चना के साथ में दुआएं मांगी जा रही हैं, प्रार्थना की जा रही है उन तमाम जानों के लिए जो कि यहाँ पर बीते 16 दिनों से फंसे हुए हैं। तो अब इस तरह की तस्वीरें भी जो हैं वो सामने आने लगी हैं, जो कि silkyara टनल के बिल्कुल करीब है। एक आकृति, मंदिर और फिर हवन, ये तमाम चीज़ें अब यहाँ पर हो रही हैं ताकि 41 मजदूरों को सुरक्षित निकाला जा सके। लगातार जिस तरह से अवरोधक आ रहे हैं उसको दूर किया जा सके, बुरी नज़र किसी की ना लगे, इस तरह से पूजा की जा रही है।